हेलो फ्रेंड्स, मैं Dr Harivansh Yadav. आज हम एक ऐसे बीमारी के बारे में बताएंगे जो दुनिया की सबसे खतरनाक बीमारी है। एक तरीके के कहा जाए तो खतरनाक बीमारियों में इसका स्थान जो है वो पहले स्थान पे आता है और हर घर के लोग परेशान हैं। इस बीमारी से कोई अछूता नहीं है और हर व्यक्ति परेशान है। बस उसको पता नहीं है कि इस बीमारी में करना क्या चाहिए। लगभग 50% लोगों को ये नहीं पता है कि इस बीमारी में मुझे क्या करना चाहिए, क्या कैसे रहना चाहिए, कैसे नहीं रहना चाहिए। वो बीमारी है स्पाइनल कॉर्ड से रिलेटेड, रीढ़ की हड्डी की, जैसे कमर दर्द, गर्दन दर्द। ये ऐसी बीमारी है कि हर घर में यदि 5 लोग हैं तो जिसमें से 2 से 3 लोग ग्रसित हैं। और ये बीमारी होता क्या है, एक तरीके से देखा जाए तो ये एक बीमारी भी नहीं है और दूसरे तरीके से देखा जाए तो ये बीमारी है। बीमारी इसलिए नहीं है कि ये पोस्चरल बीमारी है। जैसे हम अपना पोस्चर मेंटेन नहीं कर पाते हैं, बैठने का, उठने का, रहने का, चलने का, नहाने का, धोने का कोई तरीका नहीं है। दूसरे की भाषा में इसको कह लें तो ये ऐसी खतरनाक बीमारी है जिसको एक बार हो जाए तो फिर शरीर से बाहर भी नहीं निकलती है। तो आज समझते हैं कि स्पाइनल कॉर्ड की बीमारी है क्या, ये होता कैसे है। एक ये ऑटोमेटिक नहीं होता है, एक दिन, दो दिन, चार दिन, दस दिन में नहीं होता है। ये होता कैसे है इसको हम समझते हैं। ये ये स्पाइन है, ये हमारी स्पाइन है। इसमें क्या होता है कि जब हम हैं, चाहे कोई भी पर्सन है, तो गलत तरीके से, जैसे हम बैठे हैं, ये बैठने का सही तरीका है। अब कुछ लोग होते हैं कि ऐसे बैठते हैं, हमेशा करवट लेके ऐसे झुक के बैठते हैं, फिर लिखना है तब भी झुक के। कुछ लोग ऐसे होते हैं कि जो मोबाइल का टाइपिंग कर रहे हैं, हमेशा झुक के ऐसे कर रहे हैं। तो इसमें सबसे ज़्यादा इसका, यदि इस बीमारी का मेन कारण कोई बन रहा है तो ये मोबाइल फ़ोन या कुछ ऑफिशियल लोग हैं जो किसी ऑफिस में काम करते हैं, तो वो ज़्यादा मतलब झुक के 8 घंटा, 6 घंटा, 10 घंटा ड्यूटी करना या बहुत ज़्यादा बाइक चलाना, तो ये इसका मेन कारण होता है। अब इस पर एक बार जो लोग इस बीमारी में आ जाते हैं वो इससे जल्दी बाहर निकल ही नहीं पाते हैं। नब्बे परसेंट लोग, नब्बे प्रतिशत लोग इस बीमारी में आने के बाद बाहर नहीं निकल पाते हैं। इसका मेन कारण क्या होता है, जब उनका पोस्चर ख़राब हो जाता है, जब नसें दब जाती हैं तो उसी में ग्रसित रहते हैं। नसें दबने के बावजूद भी काम कर रहे हैं। एक समय आता है इतनी ज़्यादा जब दब जाती हैं कि वो बिल्कुल चल नहीं पाते हैं। तो इसका एक ही इलाज है, दुनिया में इसका कोई परमानेंट इलाज आज तक नहीं बना है। उसका एक ही इलाज है जो मरीज़ के ही पास है, एक्सरसाइज। यदि मरीज़ एक्सरसाइज करे तो ये बीमारी जड़ से ख़त्म हो सकती है। मगर जिनको भी दिक्कत होता है वो तुरंत तुरंत दवा पे आ जाते हैं, दवा खाते हैं, मगर दवा से ये बीमारी कम हो सकती है, ख़त्म नहीं हो सकती है। लोग परेशान रहते हैं कि यहाँ दवा करें, वहाँ दवा करें, वहाँ दवा करें, दसों बीसों पचासों जगह से लोग दवा करते हैं, फिर भी बीमारी ख़त्म नहीं होती है। तो इसका मात्र एक ट्रीटमेंट है कि एक्सरसाइज। इसमें होता क्या है कि जो ये रीढ़ की हड्डी है, इसको आप देख पा रहे हैं, रीढ़ की हड्डी है। तो जब हम गलत पोस्चर से बैठते हैं, गलत पोजीशन पे बैठते हैं, तो ये जो वर्टिब्रा है, ये डिस्क है, तो क्या होता है कि ऐसे दबने लगता है, एक के ऊपर एक ऐसे चढ़ने लगता है। ऐसे देखा जाए तो एक ऐसे टेढ़े मेढ़े होने लगता है, ऐसे फिसल जाता है हल्का हल्का। जब ये टेढ़े मेढ़े होने लगता है, दबने लगता है, तो जो ब्लड का सर्कुलेशन है, जो यहाँ से जो नसें पैर की तरफ जाना है, चाहे गर्दन से जो नसें हाथ की तरफ जाना है, उसका सर्कुलेशन रुकने लगता है, ब्लड का जो बहाव होता है वो स्लो होने लगता है। तो लोग कहते हैं हमको सूनापन लग रहा है, झनझनाहट लग रहा है, तमाम ऐसी समस्याएं होने लगती हैं। तो इसलिए इस बीमारी का एक ही मात्र ट्रीटमेंट है, वो एक्सरसाइज। नेक्स्ट वीडियो में हम बताएंगे कि एक्सरसाइज कैसे कैसे करना है, कैसे एक्सरसाइज करें तो आप ठीक हो जाएंगे। ठीक है।